How to fix Android flashlight not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस पर जो है आपका फ्लैश लाइट यहाँ पर काम करना बंद कर गया है तो कैसे इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसके रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक यहाँ पर देखें और सॉल्यूशन जो भी मैं आपको बताने वाला हूँ उसको फॉलो आप ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद जाके दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो यहीं पर फिक्स भी हो जाएगा और दोस्तों आप जो है अपना यहाँ पर फ्लैश लाइट को यूज़ भी कर पाओगे। ठीक है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको वीडियो अच्छे से देखना है और जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले आप जाके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही साथ दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो क्या हो जाता है, कभी-कभी यहाँ पर दोस्तों मदरबोर्ड का कनेक्शन पे प्रॉब्लम हो जाते हैं, सॉफ्टवेयर क्रैश होने की वजह से प्रॉब्लम आ जाते हैं या फिर फ्लैश लाइट में ही खराबी होने की वजह से प्रॉब्लम आ जाते हैं। ठीक है, तो फ्लैश लाइट यहाँ पर बंद हो जाने का काम नहीं करने का काफ़ी सारा प्रॉब्लम रहते हैं। तो आपको दोस्तों यहाँ पर पहले तो कुछ सॉल्यूशंस ट्राई करना है, उसके बाद दोस्तों आपको डिसाइड करना है आपका प्रॉब्लम किस वजह से आ रहा है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहाँ पर देखते हैं क्या हमें सॉल्यूशन करना होगा। सबसे पहले हम जाते हैं सेटिंग के अंदर पे। तो सेटिंग पर जाके दोस्तों हम यहाँ पर नीचे ऐप पर जाते हैं। ठीक है, ऐप, उसके बाद manage app, manage app install app या तो फिर ऐप मैनेजर करके आपको किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस पर ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर कुछ सर्च करेंगे, कुछ सॉल्यूशन करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर एक बार फ्लैश लाइट सर्च करके देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक बार फ्लैश, तो फ्लैश यहाँ पर नहीं मिल रहा है, तो थ्री डॉट्स में क्लिक करके शो ऑल ऐप करते हैं, दोबारा से सर्च करते हैं, तो यहाँ पर भी दोस्तों फ्लैश का ऑप्शन नहीं है। ठीक है, तो कोई बात नहीं दोस्तों, आपको क्या करना है मैं बता देता हूँ। तो मैं इसको ठीक सिर्फ कंफर्म करने के लिए देख रहा था। तो अभी आपको जाना है सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके दोस्तों आपको फोर्स स्टॉप करना है, सारे सारे इसका डेटा को क्लियर अप कर देना है। डेटा क्लियर अप करने के बाद दोस्तों बैक कीजिए, उसके बाद जाइए आपका सिस्टम लॉन्चर पर। सिस्टम लॉन्चर पर जाके दोस्तों इसको भी कर दीजिए फोर्स स्टॉप और इसको भी कर दीजिए क्लियर डेटा। ठीक है, तो क्लियर डेटा वगैरह करने के बाद ऐप परमिशन पर जाइए, सारे परमिशन को अलाउ कीजिए, उसके बाद बैक कीजिए और जाइए सिस्टम यूआई पर। ठीक है, जो कि आपका एंड्रॉयड सिस्टम होगा, उसमें जाके फोर्स स्टॉप करें। उसके बाद इसका जो कैश है उसको भी क्लियर कीजिए। इसको, इसका जो कैश है उसको क्लियर करने के बाद स्क्रॉल अप करके आपका अबाउट फ़ोन पे जाइए या फिर आपका स्टोरेज जहाँ पर भी है उसमें जाइए। स्टोरेज पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो कैश डेटा आपको दिखाई दे रहा है तो कैश डेटा पर क्लिक करें और दोस्तों आप चेक कीजिए आपके मोबाइल पे कोई भी बैड एप्लीकेशन है या नहीं है। ठीक है, बैड एप्लीकेशंस आपके जो यहाँ पर सिस्टम है उसको ख़राब कर देते हैं। तो दोस्तों उसको जो है आप कैसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों मोबाइल पे चेक कीजिए, ऐसा एप्लीकेशन जो कि दोस्तों आपने डाउनलोड किया है कोई भी ब्राउज़र के मदद से, फोर्सफुली आप जो एप्लीकेशंस को डाउनलोड करते हैं तो उसी के मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। प्ले स्टोर से बाहर आप किसी भी एप्लीकेशंस को यहाँ पर फोर्सफुली डाउनलोड करते हैं तो वो सब बैड एप्लीकेशंस है यहाँ पर, तो वो आपके सिस्टम को ख़राब कर देते हैं, तो उनको अनइंस्टॉल कीजिए। तो आपने यदि अनइंस्टॉल कर लिया तो अभी जाके मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करें। मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपका जो फ्लैश है, ठीक है, उसको आप यहाँ पर ओपन कर लीजिएगा। उसको आप दोस्तों यहाँ पर दो तीन बार जो है इस तरह से क्लिक करके देखिए, आपका जो प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो बस ये सॉल्यूशन आप यहाँ पर फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। यदि इसके बाद भी प्रॉब्लम आपको दोबारा से आ रहा है तो आप जाइए दोस्तों अपने सेटिंग पर, अबाउट फ़ोन पर जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोबारा से चेक कीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो ठीक है, नहीं होते हैं तो आप दोस्तों यहाँ पर बैकअप एंड रीसेट का फ्यूचर ले लीजिए, ठीक है। बैकअप एंड रीसेट आप यहाँ पर कर दीजिए। यदि कोई भी सॉफ्टवेयर के वजह से इशू है, कोई भी प्रॉब्लम है तो उससे भी फिक्स हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, शॉर्टकट मेथड, टेक्नीशियन के पास यदि जाते हैं तो दोस्तों वो भी आपका जो फ्लैश लाइट है उसका सॉल्यूशन करके दे सकते हैं, ठीक है। फ्लैश लाइट यहाँ पर चेंज कर देगा या तो फिर वो यहाँ पर आपका जो फ्लैश लाइट का प्रॉब्लम है वो यहाँ पर आपको फिक्स करके दे देगा। क्योंकि दोस्तों कभी-कभी जो है यहाँ पर आ, अंदर पे जो है शॉर्ट वगैरह लगने के बाद, ठीक है, कुछ वायरिंग हमारा ख़राब हो जाता है, लेकिन फ़ोन यहाँ पर चलता है, कुछ वायरिंग पे प्रॉब्लम आ जाते हैं तो उसके वजह से फ्लैश काम करना बंद कर देते हैं। तो बस यही सब रीज़न है और आप इस तरह से सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.